Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अगर आपका वेट ज़्यादा रहता है, आपका ब्लड प्रेशर ज़्यादा रहता है, ब्लड शुगर ज़्यादा रहता है या आपका ट्राइग्लिसराइड्स एंड कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा रहता है तो ये वीडियो आपके लिए है। इन सारी जो कंडीशंस मैंने बताई हैं, इनको कंबाइन करके जो एक प्रॉब्लम बनती है उसको बोलते हैं metabolic syndrome. और अफसोस की बात यह है कि बहुत सारे लोग इन बीमारियों को अलग-अलग करके देखते हैं, बट एक्चुअली ये एक सिंड्रोम होता है। मतलब अगर इनमें से एक भी बीमारी आपके पास आई है तो अगली को ज़रूर बुला लेगी। अगर आप मेरे चैनल को रेगुलरली वॉच करते हैं तो metabolic syndrome के बारे में मैं अक्सर बताती हूँ और यही कहती हूँ कि अगर आपको आज ओबेसिटी है तो कल आपको कोलेस्ट्रॉल हो जाएगा, अगर आपको कल कोलेस्ट्रॉल हो तो आगे चल करके आपको ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा या ब्लड शुगर हो जाएगा। तो ये जो तीन चार चीज़ें हैं इकट्ठी ही आती हैं किसी भी प्रॉब्लम में, तो इसीलिए इनको metabolic syndrome बोलते हैं। तो ये मेटाबॉलिक क्या होता है? मेटाबॉलिक का मतलब होता है हमारे शरीर के अंदर मेटाबॉलिज्म्स होते हैं। इंसुलिन हमारे शुगर पर एक्ट करता है, ग्लूकोज में बनाता है, हमारी बॉडी को एनर्जी देता है। कोलेस्ट्रॉल हमारे लिवर में बनता है, वो हमारी पूरी में बॉडी में सर्कुलेट करता है। ये सारे जो मेटाबॉलिज्म के प्रोसेस होते हैं हमारे शरीर में होते रहते हैं। लेकिन अगर यहाँ पर एक जगह पर भी गड़बड़ आई तो सब जगह पे गड़बड़ हो जाती है, एक साइकिल बन जाता है और उसी के बारे में आज हम बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, जो metabolic syndrome होता है, सबसे पहले हम जानते हैं कि किनको ज़्यादा रिस्क होता है metabolic syndrome डेवलप करने का। जो हाई रिस्क पेशेंट होते हैं वो होते हैं जिनको जेनेटिक इश्यूज रहते हैं, जिनकी फैमिली में रहता है, जिनके पेरेंट्स में रहता है, क्लोज रिलेटिव्स में रहता है, उनको ये ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। मतलब अगर आपके पेरेंट्स ओबीज़ हैं तो आप ओबीज़ हो सकते हैं, अगर आपके पेरेंट्स में डायबिटीज़ है तो आपको डायबिटीज़ हो सकता है, अगर आपके पेरेंट्स के अंदर कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड ज़्यादा रहे हैं तो आपको हो सकता है। तो ये जेनेटिक फैक्टर इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसके अलावा दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर कि आपको metabolic syndrome हो सकता है, आपका वेट है। हो सकता है कि आपके पेरेंट्स में वेट ज़्यादा नहीं हो, लेकिन आपने अपनी सीडेंटरी लाइफस्टाइल के कारण, बहुत ही कम फिजिकल एक्टिविटी के कारण या बहुत ही ज़्यादा गलत खान पान के कारण आपने बहुत ज़्यादा वेट पुट ऑन कर लिया है। तो अगर आपका वेट ज़्यादा है, आपका बीएमआई ज़्यादा है, वो तेईस से ज़्यादा है, तब आप ओवरवेट हैं, आप ओबीस हैं। इसके अलावा अगर आप अल्कोहल या स्मोकिंग करते हैं तभी भी आप इस फैक्टर में, इस रिस्क फैक्टर में रहते हैं, तो आपको metabolic syndrome हो सकता है इन तीन चार फैक्टर्स के कारण। सबसे ज़्यादा जो फैक्टर आजकल की पॉपुलेशन के लिए इम्पॉर्टेंट है, आजकल की पॉपुलेशन में देखा जा रहा है, वो है पिज़्ज़ा, बर्गर, ये सब बाहर की जो चीज़ें खाते हैं जो हमारे मेटाबॉलिज्म को ऑलरेडी डैमेज करता है। हमारी बॉडी को एफर्ट तो बहुत ज़्यादा लगाना पड़ता है इन खानों को पचाने के लिए, लेकिन इनसे उनको कुछ भी मिलता नहीं है। तो सबसे ज़्यादा नुकसानदायक ये जो फास्ट फूड्स हैं, ये हमारे शरीर को नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो ये सारे रिस्क फैक्टर्स हो गए। अब हम बात करते हैं कि रिस्क फैक्टर हमने बात कर ली, आपके कारण बात कर ली, अब आपको प्रॉब्लम क्या-क्या हो सकती है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ और सबसे पहले मैंने इसके बारे में बात की थी, वो है एकेंथोसिस निग्रिकेंस।
मेरे पास अक्सर पेशेंट आते हैं और वो अपनी प्रॉब्लम्स नहीं बताने के बावजूद वही प्रॉब्लम बताते हैं जो उनको सामने से दिखता है। जैसे कि गर्दन में बताते हैं कि उनको एकदम काला सा पैच पड़ गया है, यहाँ पर फोरहेड में काला सा पैच पड़ गया है, ये जो एल्बो है इसमें उनको ब्लैक सा स्पॉट पड़ गया है, इस जो स्किन है वो थिक हो गई है, डार्क हो गई है। तो वो सिर्फ इसको, इस फैक्टर को बताते हैं, बट एक्चुअली ये टिप ऑफ द आइसबर्ग है। ये एक बहुत बड़ी समस्या जो आपके शरीर के अंदर है उसका एक सिम्टम है, वो एक प्रेजेंटेशन है जो आपकी आंखों को दिखता है। बाकी शरीर के अंदर जो कुछ भी हो रहा है वो आपको ऐसा नहीं दिखेगा, उसके लिए आपको इन्वेस्टिगेशंस कराने पड़ेंगे। तो अगर आपके शरीर में इस तरह के दाग धब्बे देखने को मिलते हैं, पैचेस देखने को मिलते हैं, it means that it is a confirmation that you have metabolic syndrome. इसके अलावा अगर आपका जो इंसुलिन रेजिस्टेंस है, इंसुलिन आपका बढ़ा हुआ है, आप दवाइयाँ ले रहे हैं लेकिन तभी भी आपको इंसुलिन का रेजिस्टेंस हो रहा है, आपकी जो एक थोड़ी सी जो इंसुलिन होती है वो बहुत सारे शुगर को पचाने के लिए होती है, लेकिन अगर ज़्यादा ज़्यादा इंसुलिन बन रही है लेकिन तभी भी शुगर आपकी डाइजेस्ट नहीं हो रही है, तभी भी आपको metabolic syndrome है। Metabolic syndrome एक बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड टर्म है, बहुत सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड होती हैं और इसके बहुत सारे जो इफेक्ट्स होते हैं वो देखने को मिलते हैं। जो मोस्ट इमीडिएट इफेक्ट्स आपको देखने को मिल सकते हैं वो है आपको हार्ट इश्यूज आ सकते हैं, बहुत ज़्यादा ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा तो आपको एरिथमियाज हो सकते हैं, पैल्पिटेशंस हो सकते हैं, स्ट्रोक एक बहुत ही फैटल कंडीशन हो सकती है जब आपके ब्रेन को सही से ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं हो पाएगी, या अगर आपका जो डाइजेशन है अच्छा नहीं, इंसुलिन अच्छा नहीं है तो आपको डायबिटीज़ हो सकता है। तो ये थोड़े पहले आपका ब्लड शुगर ही बढ़ा हुआ था, अब आपको डायबिटीज़ हो जाएगा। पहले आपका ब्लड प्रेशर ही बढ़ा हुआ था, अब आपको हार्ट से रिलेटेड इश्यूज हो जाएंगे जिसमें आपको एंजियोग्राफी या एंजियोप्लास्टी करानी पड़ सकती है, या अगर आपको पहले ओबेसिटी है तो कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ था, ट्राइग्लिसराइड्स बढ़ा हुआ था, उसके कारण भी आपको मल्टीपल हार्ट रिलेटेड इश्यूज हो सकते हैं। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट कंडीशन देखी जाती है, वो है स्लीप एपनिया। ये स्लीप एपनिया क्या होती है? स्लीप एपनिया का मतलब हुआ कि कई बार आप ऐसा महसूस करते होंगे कि सोते सोते एकदम से आपकी नींद टूट जाती है और आप बहुत लंबी लंबी सांसें ले रहे होते हैं या आपका हार्ट बहुत तेज़ धड़क रहा होता है, वो सिम्टम होता है स्लीप एपनिया का। उस समय मोमेंटरीली, बिल्कुल फ्यू सेकेंड्स, माइक्रो सेकेंड्स के लिए आपकी जो शरीर को ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा होता है, एकदम से आप उठ जाते हैं। वो होता है सिर्फ और सिर्फ metabolic syndrome में। जो लोग बहुत ज़्यादा ओबीज हैं, जिनको कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा बढ़े हुए हैं, उन्हीं लोगों को स्लीप एपनिया होता है। वो सिंपली सिर्फ नींद टूटने की समस्या नहीं होती है, वो एक्चुअली एक गंभीर समस्या होती है जिसका एक सिम्टम होता है स्लीप एपनिया। स्नोरिंग यानी खर्राटे लेना, खर्राटे लेना भी एक पॉजिटिव सिम्टम नहीं है, उसका भी बहुत ज़्यादा रिलेशन होता है metabolic syndrome के साथ। ज़्यादातर आपने देखा होगा कि वही लोग खर्राटे लेते हैं जिनका बेली बहुत ज़्यादा होता है, बेली फैट बहुत ज़्यादा होता है। तो बेली फैट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर जितना ज़्यादा पेट होगा, पेट आपका बड़ा होगा, जितना वेट होगा पेट पे, जब आप सीधे लेटते हैं तो सबसे ज़्यादा जो हिंड्रेंस होता है आपके ब्लड को हार्ट तक पहुँचने में होता है। जो आपकी जो नलियाँ होती हैं, ब्लड वेसल्स होती हैं, उनके ऊपर लोड पड़ता है और अच्छी तरह से जो आपके पैरों का खून होता है वो सही तरह से हार्ट तक नहीं पहुंच पाता है लेटी हुई पोजीशन में।
तो इसलिए बेली फैट को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है कि पेट पर चर्बी ना चढ़ने पाए। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपका बेली फैट बढ़ा हुआ है तब आप ज़रूर ध्यान दें। अक्सर आप देखते होंगे ना कि जो मेन होते हैं उनका पेट बहुत ज़्यादा निकल जाता है और बाद में चल के उनको हार्ट रिलेटेड इश्यूज आते हैं। तो स्पेशली फॉर मेन ये बेली फैट बहुत ज़्यादा डेंजरस है क्योंकि मेन के अंदर हार्ट रिलेटेड इश्यूज ज़्यादा होते हैं, उनके अंदर कुछ अल्कोहल स्मोकिंग की भी टेंडेंसी ज़्यादा होती है, वर्किंग भी उनका कई बार सेडेंट्री होता है। तो मेंस के लिए बेली फैट पे कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ज़रूरी तो फीमेल्स के लिए भी होता है, लेकिन फिजिकली ज़्यादा एक्टिव रहती हैं तब उनके लिए उतना रिस्क नहीं रहता है। इसके अलावा अब हम बात करते हैं इन्वेस्टिगेशंस की। क्या क्या इन्वेस्टिगेशंस करा करके आपको पता चलेगा कि आप फिट हैं या आप metabolic syndrome की कैटेगरी में आने वाले हैं। अक्सर ऐसा देखा जाता है कि जो लोग बहुत ज़्यादा अपनी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा जागरूक है वो ईयरली या सिक्स मंथली अपना चेकअप कराते रहते हैं। अगर आपको इनमें से कोई भी सिम्टम्स दिखते हैं, फैमिली हिस्ट्री स्ट्रांग है या आपको बैड हैबिट्स है अल्कोहल स्मोकिंग की, तब आप अपना रेगुलर ब्लड इन्वेस्टिगेशन ज़रूर कराएं। सिर्फ तीन इन्वेस्टिगेशंस आपको कराने हैं, अपना लिपिड प्रोफाइल, अपना ब्लड शुगर और regular checkup of blood pressure. ये तीन चीज़ें आपको रेगुलरली कराते रहना है अगर आप चाहते हैं कि आपको कभी भी metabolic syndrome के साथ नहीं जूझना पड़े। इसके अलावा जो इम्पॉर्टेंट है, जो आप फॉलो कर सकते हैं, जिसके लिए आपको कोई खर्चा नहीं करना है, कोई भी एफर्ट नहीं लगाने हैं, सिर्फ और सिर्फ थोड़ा सा कंसिस्टेंटली आपको ट्राई करना है। जैसे कि आपको घर पे जब आप रहते हैं थोड़ा एक्टिव रहें, पानी ज़्यादा पिएं, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स आप ज़्यादा खाएं, नमक और चीनी का प्रयोग लिमिटेड करें। अगर आप वाइट नमक खा रहे हैं तो इमीडिएटली उसको छोड़ दें, डायरेक्टली आप स्विच कर जाएं पिंक सॉल्ट के ऊपर। वो हर तरह की प्रॉब्लम के लिए बहुत ही अच्छी एक एक रिप्लेसमेंट है जो आप कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा जो बेक्ड चीज़ें हैं, चाहे वो बिस्किट, नमकीन या जो बाहर की चीज़ें आप खाते हैं, उनको अवॉइड करें। घर का बना हुआ शुद्ध खाना ही खाएं और ताज़ा खाना ही खाएं। अपने वेट को मैनेज करें। अगर आपका बीएमआई जो कि तेईस से ज़्यादा है तो वेट को कम करें। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको करनी है, लेकिन इसके लिए एफर्ट आपको ही लगाना है। कुछ भी जो इश्यूज़ आते हैं, फाइनली अगर आप एक बीमारी के साथ जूझते हैं उसके बाद तो अपने आप को लाइफस्टाइल ज़रूर बदलने की कोशिश करते हैं, लेकिन अच्छा रहेगा कि आप प्रिवेंशन ही कर लें, आपको वहाँ पर जाना ही नहीं पड़े, उस स्टेज तक जाना ही नहीं पड़े, एंजियोप्लास्टी की नौबत ही नहीं आए, क्योंकि ये चीज़ें बहुत ज़्यादा फैटल हो सकती हैं और आपको लास्ट में चल कर के हार्ट रिलेटेड इशूज़ हो सकते हैं। अगर हम बात करें लीवर के लिए तो लीवर में भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। पहले फैटी लीवर आएगा, ग्रेड वन आएगा, फिर ग्रेड वन पे नहीं कंट्रोल किया टू आएगा, फिर थ्री आएगा, फिर बहुत सारी और दूसरी प्रॉब्लम्स आपको आएंगी। तो अपनी लाइफस्टाइल, अपने फूड को आप क्या खा रहे हैं उन पर ज़रूर आपको कंट्रोल रखना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपका ट्राइग्लिसराइड्स 150 से ज़्यादा है, आपका फास्टिंग जो ब्लड शुगर है वो 100 से ज़्यादा है और आपका गुड कोलेस्ट्रॉल यानी हाई डेंसिटी कोलेस्ट्रॉल 40 से कम है, तब आपको अलर्ट होना है। ये अगर रिपोर्ट्स में आपने इन्वेस्टिगेशंस कराई, अगर ऐसी रिपोर्ट्स आती हैं तो आपको अभी से अपनी लाइफस्टाइल बदल देनी है बिल्कुल से।
तो ये सारी चीज़ें थी। अब हम बात करते हैं होम्योपैथी की मेडिसिन की। होम्योपैथी में हर तरह की प्रॉब्लम के लिए दवाइयाँ हैं। लिवर में इश्यूज आ रहे हैं उसकी दवाइयाँ हैं, ब्लड प्रेशर ज़्यादा आ रहा है उसकी दवाइयाँ हैं, वेट ज़्यादा उसकी दवाइयाँ हैं, ट्राइग्लिसराइड्स, कोलेस्ट्रॉल, हर तरह के लिए बहुत ही बेहतरीन दवाइयाँ हैं। लेकिन जानना ज़रूरी है कि आपको प्रॉब्लम कहाँ पे है। जैसे कि अगर आपका ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा रहता है तो आप उसके लिए रावोल्फिया सर्पेंटिना का मदर टिंचर ले सकते हैं। अगर आपका वेट बहुत ज़्यादा है तो आप फाइटो का बेरी जो एक दवा होती है फीमेल्स मेल्स दोनों के लिए बहुत ही इफेक्टिव दवा है, स्पेशली ये काम करती है आपके बेली फैट पे। तो बेली फैट को गलाने के लिए आप फाइटोलका बेरी का मदर टिंचर ले सकते हैं। आ, और एक और मदर टिंचर है कैलोट्रॉफिस का मदर टिंचर, ये बहुत ही इफेक्टिव दवा है, सिर्फ और सिर्फ बेली फैट पे काम करती है, तो आप कैलोट्रॉफिस के मदर टिंचर को भी ले सकते हैं। अगर आपका कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा है तो आप गटेरिया गमेरी के मदर टिंचर को ले सकते हैं। अगर आपका ट्राइग्लिसराइड्स बहुत ज़्यादा है तो आप एलियम सटाइवा के मदर टिंचर को ले सकते हैं। अगर आपको वैसे ही हार्ट टॉनिक जैसा कुछ चाहिए, लगेगा कि मुझे मेरे सारे पैरामीटर्स तो नॉर्मल हैं बट ऐसे ही मुझे अपने हार्ट के हेल्थ को बना के रखना है, तो अब आप क्रेटिएगस का मदर टिंचर और स्ट्रोपैंथस के मदर टिंचर को कंबाइन करके ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर सारी दवाइयाँ बताना पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये सारे सिम्टम्स आपको जो जो ज़रूरत पड़ती है आप उनके हिसाब से इन दवाइयों को ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी metabolic syndrome की। अपने सिम्टम्स को क्लोजली वॉच करिए और कोई भी चेंजेस आते हैं तो इन्वेस्टिगेशंस करा के कंफर्म करिए कि आपको कोई ऐसी समस्या तो नहीं जिसको आगे चल के जो बड़ी परेशानी में बदल सकता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मुझसे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं तो कॉल मी फॉर ऐप का यूज़ कर सकते हैं, जिसकी बाकी की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। आप अपनी दवाइयों का प्रिस्क्रिप्शन भी पा सकते हैं, अपनी डिटेल्स मुझे गूगल फॉर्म के थ्रू भेज सकते हैं, जिसकी डिटेल्स आपको क्लिनिक के नंबर seven zero one seven double nine one nine four zero पर व्हाट्सअप करके मिल जाएगी। और इसी नंबर से आप अपना पर्सनल कंसल्टेशन भी मेरे साथ बुक कर सकते हैं, जिसमें आप टेलीफोनिक कंसल्टेशन के द्वारा अपने सारे डिटेल्स मुझे बता सकते हैं, अपनी रिपोर्ट्स मेरे साथ शेयर कर सकते हैं और प्रिस्क्रिप्शन या दवाइयाँ अपने सहूलियत के हिसाब से पा सकते हैं। Wishing a very good health. Thanks for watching.